ओके, तो भाई लोग आज हम लोग इस वाले चैनल पे सुपर हीरो जॉनर की बात कर लेते हैं, क्योंकि वीडियो जिस सवाल के ऊपर बना है वो सवाल इसी चैनल के व्यूअर ने पूछा है। अब देखो सवाल सिंपल सा यही पूछा गया है कि क्या सुपरमैन को मार्वल वालों ने खरीद लिया है, और ये सवाल सिर्फ एक ने नहीं बल्कि बहुत लोगों ने पूछा है। और ऊपर से ट्विटर पे भी बहुत बड़ा बवाल हुआ पड़ा है कि क्या सुपरमैन को खरीद लिया मार्वल वालों ने। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इसकी असली जानकारी दे देते हैं कि असल में मुद्दा क्या है। तो कुछ दिन पहले से ये रूमर बहुत तेजी से फैल रहा था कि अपने henry cavill जो कि सुपरमैन के एक्टर हैं या फिर थे, क्या वो loki season two के जरिए mcu में डेब्यू करने वाले हैं। अब देखो ये रूमर फैलना लाजमी था क्योंकि loki के सीजन टू की कुछ शूटिंग यूके में चल रही है और इसी एग्जैक्ट टाइम में अपने henry cavill भी शूटिंग कर रहे हैं द विचर का सीजन थ्री, वो भी यूके में। और तो और इन्हीं दोनों के बीच मार्वल वालों ने अनाउंस कर दिया कि उन्हें hyperion कैरेक्टर के लिए कोई पॉपुलर एक्टर चाहिए। तो बस इसके आगे क्या था, फैंस लोगों ने थ्योरी बनानी शुरू कर दी कि ये दोनों यूके में ही शूटिंग कर रहे हैं और mcu को एक बड़ा एक्टर भी चाहिए hyperion कैरेक्टर के लिए। लेकिन मैं यहाँ पे एक बात क्लियर कर दूं कि वो mcu में डेब्यू कर सकते हैं, पर वो mcu में एज अ सुपरमैन नहीं आने वाले, क्योंकि उन्हें mcu में एज अ सुपरमैन आने के लिए मार्वल वालों को पहले सुपरमैन के राइट्स खरीदने पड़ेंगे, वो राइट्स जो कि डीसीयू कभी नहीं बेचेगा, क्योंकि बैटमैन और सुपरमैन जैसे कैरेक्टर बहुत ही ज्यादा पॉपुलर हैं और ये बहुत तगड़ा माल छाप कर देती है डीसीयू को। तो भाई कोई भी अपने पैसे छापने वाली मशीन को क्यों बेचेगा। अब क्या तो देखो henry cavill mcu में आ तो सकते हैं hyperion का रोल प्ले करने के लिए। और तुम्हें ये भी बता दूं कि hyperion भी एक तरह का सुपरमैन टाइप का ही सुपर हीरो है, तो ऐसा हो सकता है कि मार्वल वाले अभी henry cavill के हाइप को अपनी तरफ खींचने के लिए henry cavill को hyperion के कैरेक्टर के लिए कास्ट कर ले, जो कि बहुत अच्छी बात है। लेकिन डीसीयू और henry cavill के सुपरमैन के फैंस के लिए ये बहुत बड़ी दिक्कत की बात होने वाली है। अब वो दिक्कत की बात ये है कि अगर henry cavill mcu में घुस गए और वो भी hyperion के कैरेक्टर के लिए, जो कि बहुत ही बड़ा कैरेक्टर होने वाला है mcu के आने वाले फेस में, तो इन सब के हो जाने के बाद जितने भी आशाएं और उम्मीदें हैं डीसीयू फैंस के कि उन्हें ऐसा लग रहा है कि अपने henry cavill वापस से सुपरमैन के कैरेक्टर के लिए रिटर्न कर जाए, तो भाई उन फैंस की ये उम्मीद खत्म हो जाएगी। क्योंकि दोनों स्टूडियो की एक कॉमन पॉलिसी अपने एक्टर्स के लिए ये है कि अगर आप हमारे यहाँ किसी बड़े सुपर हीरो के कैरेक्टर को प्ले कर रहे हैं तो उसी वक्त सेम टाइम आप किसी दूसरे स्टूडियो के साथ किसी बड़े सुपर हीरो कैरेक्टर को प्ले नहीं कर सकते। तो उसी प्रकार अगर अपने henry cavill mcu में आ गए तो इसके बाद ये उम्मीद छोड़ देना कि अपने henry cavill वापस से सुपरमैन दिखने वाले हैं। और हाँ, अगर ये loki सीरीज में अपना डेब्यू भी करते हैं तो ये उम्मीद मत रखना कि उन्हें ज्यादा स्क्रीन टाइम मिलेगा, क्योंकि वहां पे उनको बहुत ही कम स्क्रीन टाइम दिया जाएगा। पर हाँ, ऐसा हो सकता है कि यहाँ पे एक हल्का सा इन्हें टीज कर दिया जाए और हो सकता है कि आगे चलकर इनके ऊपर एक डेडिकेटेड सीरीज या फिर डेडिकेटेड मूवी रिलीज कर दी जाए mcu के द्वारा। अब देखो ये तो मैं भी चाह रहा हूँ कि अपने henry cavill mcu में आ जाए, क्योंकि डीसीयू वाले उनका पोटेंशियल वेस्ट कर रहे हैं। अब खैर जो भी था मैंने यहाँ पे तुम्हें क्लियर कर दिया, क्योंकि बहुत रूमर फैल रहा था कि सुपरमैन को मार्वल वालों ने खरीद लिया है, तो भाई उन्होंने सुपरमैन को खरीदा नहीं, उन्होंने बस उसके एक्टर को अपने में कास्ट करने के लिए प्लानिंग की है और वो भी कास्ट किया नहीं है। कास्ट करेंगे तो वो भी हमें पता चली जाएगा। और अगर मुझे पता लग गया तो मैं तुमको बता ही दूंगा अपने वीडियो के जरिए। तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। और अगर इस वीडियो के लिए मुझे गाली देना चाहते हो या फिर वीडियो अच्छी लग गई होगी और मुझसे बात करना चाहते हो तो मेरे इंस्टाग्राम पे आ जाना। और हाँ, देखते रहना A R says.